नमस्ते एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Banking DG पर। This is Divya Gupta. Very very good evening to all of you. कैसे हो सब लोग? चलिए तो सेशन को हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करेंगे और आज के सेशन का जो टॉपिक रहेगा, जैसे कि आप लोग रेगुलर जानते हो कि हम लोग यहाँ पे बात कर रहे होते हैं सारे मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन की। एग्जैक्टली वही क्वेश्चन नहीं होते जो कि आए हुए हैं, बट यस ये वो क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं जो कहीं ना कहीं इस टाइप के क्वेश्चंस आपको कभी ना कभी देखने को मिले होंगे, ठीक है। सो इसी सीरीज को हम लोग यहाँ पे आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। और आज के सेशन के लिए जो हम देखने वाले हैं वो हम लोग अगेन कुछ आगे के क्वेश्चंस देखेंगे और आज रहेगा डे नंबर थ्री। तो उम्मीद करती हूँ आप लोग इस सीरीज को फॉलो कर रहे हो पाठशाला को, और सेशन को स्टार्ट करते हैं और एक अपना सेंटेंस स्टार्ट पहले बोल, स्टार्ट करने से पहले बोलेंगे डरना मना है, ठीक है, क्योंकि आपको ये चीज़ देखनी है कि हमको मेंस में बिल्कुल भी डर नहीं लगना चाहिए। ओके, सो सेशन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी, अगर आप लोग जैसे कि जानते हो आप लोग Unacademy पे मेरी क्लासेस को ऑलरेडी डेली बेसिस पे फॉलो करते हो। सो Unacademy पर ना एक बहुत अच्छी कॉम्बैट सीरीज होती है, Unacademy combat. This is completely free test series, India's biggest test series. एक गेमिफाइड वर्जन है टेस्ट का, आपको काफ़ी मज़ा आएगा। वीडियो सॉल्यूशन इसमें अवेलेबल है, ऑल इंडिया एवरी क्वेश्चन के बाद लाइव लाइव रैंकिंग होती है, चैलेंजिंग क्वेश्चन है और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ वो है एक्साइटिंग प्राइजेस है। आप देख सकते हो रैंक नंबर वन जिसकी भी होती है उसको वन ईयर का प्लस Subscription मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट। सेकंड में बात करें तो सिक्स मंथ का Subscription है free of cost. Third month three month का है थर्ड रैंक के लिए अगेन फ्री ऑफ कॉस्ट। और जिसकी रैंक फोर से टू हंड्रेड आएगी उसको अमेजॉन का वाउचर मिलेगा वन के का, जिसमें आप अच्छे से अपने लिए कुछ ले सकते हैं। सो, अगर आपने जाके इसको एनरोल नहीं किया है, जिसमें आपको चैलेंजिंग क्वेश्चन है, सुपर फास्ट टाइम रैंकिंग है, यहाँ पर कंप्लीट करना है आपको अपने साथ के लर्नर्स के संग में जो अदर कंटेस्टेंट्स होंगे, और डिटेल आपको यहाँ पे वीडियो सॉल्यूशन देखने को मिलेगा। ऑलरेडी सेवेंटी के प्लस एनरोलमेंट हो चुके हैं, तो अगर आपने इसको एनरोल नहीं किया है तो एनरोल कर लीजिए और कोड यूज़ कर लो DIVYAYT10, ठीक है। इसके अलावा अगर आप लोग प्लस से जुड़ना चाहते हो, आप लोग चाहते हो कि हमको मेंस के मेमोरी बेस के साथ साथ इसी मेमोरी बेस क्वेश्चन के प्रैक्टिस और ज़्यादा करनी है, तो प्रैक्टिस के लिए आप मुझे Unacademy पर प्लस Subscription ले सकते हैं and you can again use my code DIVYAYT10, यहाँ से आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। और अगर फिर भी आपको कोई इशू होता है तो आप Telegram पे मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हो, Telegram पे मैंने लिंक दिया हुआ है। चलिए तो सेशन को स्टार्ट करेंगे। तो कुछ लास्ट क्वेश्चन हमने ये छोड़ा हुआ था एटीन वाला, उम्मीद करती हूँ कि आपने लास्ट क्वेश्चन को सॉल्व किया होगा और मुझे काफ़ी सारे आंसर भी कमेंट सेक्शन में मिले होंगे, ठीक है। सो उसी को हम लोग आगे बढ़ाएंगे और इसका क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो हमने यहाँ पे क्या बात की हुई थी, आ, कुछ ये हम इतना कर चुके थे, आप इसका डे नंबर टू देख लीजिएगा, इतना हम कर चुके हैं एटीन। हमको बताना था sum of Q Z L जब एम की सैलरी हमारे पास में सेवन के हो, ठीक है। अब देखो अगर एम सेवन के है तो भाई जी एम से कितना ज़्यादा है, ये देखो। तो हमको यहाँ पर कहीं ना कहीं गिवन था कि जो आपका एफ होगा वो जी से थाउजेंड कम है, तो अगर एफ एम के इक्वल है तो एम भी तो जी से थाउजेंड कम है, इसका मतलब कि जी कितना हो गया, जी हो गया एट के। अब अगर जी एट के हो गया तो क्यू भी एट के हो गया, एक्स भी, तो अब आपको क्यू तो ऑलरेडी मिल गया एट के। अब आपको पता है एच कितना ज़्यादा है एक्स से, ये 500 ज़्यादा है, मतलब एच हो जाएगा 8.5 के, ठीक है। अब जेड भी तो 8.5 के होगा, तो हमको ये भी मिल गया। अब वी कितना ज़्यादा था 500, मतलब कि 9 के, और एल कितना ज़्यादा था आपका, एल जो है, वी जो है वो एल से थाउजेंड कम है, तो एल हो जाएगा 10 के, तो ये हो गया 10 के। अब आप इन तीनों को जोड़ लो तो ये कितना हो जाएगा 16, मतलब कि 26.5 के, मतलब 26,500। और ऑप्शन नंबर कौन सा होगा यहाँ पर, ऑप्शन नंबर फाइव, ठीक है। अब इसके क्वेश्चन आप लोग सॉल्व करो यार, पूरा मैंने करवा दिया है। क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर कमेंट सेक्शन में दीजिए, क्वेश्चन नंबर 20 का आंसर कमेंट सेक्शन में दीजिए, क्वेश्चन नंबर 21 और क्वेश्चन नंबर 22, क्योंकि यार अभी मैंने आपको पहला बहुत अच्छे से समझा दिया, अब आपको एवरी क्वेश्चन में यही करना है। यहाँ ऐसे पूछा गया है। अब देखो एक और बात, हर क्वेश्चन में आपको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग करना है। ये केवल क्वेश्चन में था एम सेवन थाउजेंड, अब आप इसको भूल जाना, अगले क्वेश्चन में ये नहीं रहेगा, अगले क्वेश्चन में कुछ नया आएगा। तो मुझे जल्दी से नाइनटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू का आंसर दो और एंड में मैं यहाँ पे पिन कर दूंगी जो भी इसके सही आंसर होंगे। चलिए बात करेंगे इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 23 की। अब मैंने जैसा कि बताया है, वीडियो को पॉज किया करो और उसके बाद में खुद से एक बार सॉल्व किया करो और देखा करो कि आपने सही किया है कि नहीं। देखो <coughs> बोला गया है यहाँ पर, हाल ही में किए गए एक सर्वेक्षण से <coughs> पता चलता है कि नास्तिकों की तुलना में धार्मिक लोग आर्थिक रूप से अधिक सफल हैं। यह साबित करता है कि धार्मिक प्रथाओं या धार्मिक मान्यताओं का अनुसरण करना न केवल आपके आध्यात्मिक स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है, बल्कि स्वस्थ बैंक खाते को बनाए रखने में भी फायदेमंद है। मतलब यार यहाँ पे कुछ ऐसा बोला गया है कि जो नास्तिकों की तुलना में जो धार्मिक लोग होते हैं ना, वो फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल होते हैं। यार देखो ये चीज़ मैं पर्सनली भी मानती हूँ कि बहुत सारे लोग रिलीजियस चीज़ों को नहीं मानते, बट नहीं यार ये नहीं है रिलीजियस का मतलब कि एक दूसरे की कास्ट से रिलेट करना, नहीं। धर्म को मानना मतलब कि अपने दिल को एक तरीके से कुछ टाइम के लिए एक शांत जगह पे बैठ जाना और अपने अपने दिल दिमाग को एकदम शांत आप रखना। तो वही यहाँ पे बात हो रही है कि एक अपने आप को आध्यात्मिक, थोड़ा सा स्पिरिचुअल हेल्थ जो होती है ना, वो हमारी लाइफ में बहुत ज़रूरी है। अगर कुछ टाइम के लिए हम कंसंट्रेशन करें और हमारा दिमाग स्थिर रहता है ना, तो डेफिनेटली हम अपने काम में दिल लगा पाते हैं, और काम में अगर मन लगा पा रहे हैं तो हम अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं, और जब हम हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं तो हम फाइनेंशियली तो सक्सेसफुल अपने आप हो जाते हैं। ठीक है, वही बात हो रही है कि केवल हम स्वास्थ्य के लिए नहीं, हमारा बैंक खाता भी इससे बहुत अच्छा रहता है, एक फ्रेज की तरफ है बोला जा रहा है। अब निम्नलिखित में से कौन सा यदि सत्य है तो सबसे अधिक गंभीरता से निष्कर्ष आपको बताना है, कमजोर करता है। ठीक है, सबसे अधिक गंभीरता से उपयुक्त निष्कर्ष को कमजोर करेगा, ये बोला गया है। पहला, सर्वेक्षण हमें यह नहीं बताता कि क्या वे धर्म अपनाने के बाद आर्थिक रूप से सफल हुए हैं या उन्होंने सफल होने के बाद धर्म को मानना शुरू किया। यार ये तो गलत हो गया, हो गया कि नहीं? आपको यहाँ पे बहुत क्लियरली दे रखा है कि फायदेमंद है, तो आप इसके रिवर्स में क्यों बोलोगे ये गलत है, मतलब ये वीक हो गया। तो जब ये वीक कर गया तो यही आपका आंसर हो गया, है ना। अब यहाँ चेक करने की जरूरत नहीं है, बट अगर आपको डाउट होगा तो इसलिए मैं सारे समझा दे रही हूँ। कुछ लोग धर्म और आध्यात्मिक को मुख्य रूप से अपनाते हैं क्योंकि उनका मानना है कि किसी भी तरह से धार्मिक या आध्यात्मिक होने से उन्हें वित्तीय सफलता मदद मिलती है। तो यार ये तो पॉजिटिव है, हमको नेगेटिव चाहिए जो केवल पहला मिला है, तो ये भी गलत। अधिकांश गरीब लोग अपनी दैनिक आजीविका अर्जित करने में बहुत व्यस्त हैं। यार ये वाला जो होगा ना यहाँ पर, ये यहाँ पर थोड़ा सा एक अलग है, इरिलेवेंट है, जिसको हम कनेक्ट नहीं करेंगे। अधिकांश विकसित देशों में कुल जनसंख्या में से नास्तिकों का प्रतिशत सबसे अधिक है, तो यहाँ पर भी इरिलेवेंट है क्योंकि यहाँ पर हम ये बात नहीं कर रहे हैं कि पॉपुलेशन के बारे में, ठीक है। और आध्यात्मिक धार्मिक लोग अधिक अनुशासित जीवन देते हैं, यार अगेन इरिलेवेंट, यहाँ पे अनुशासन की कोई भी बात नहीं हो रही है, ठीक है। चलिए 24 की बात करते हैं। वीडियो को पॉज करो, खुद पहले आंसर चूज करो फिर देखो। सी बोला गया है यहाँ पर अक, अ, एक कंपनी एक्स ने एनसीआर क्षेत्र में कंपनी के स्थानांतरण, अ, कंपनी के स्थानांतरण के कारण अपने कर्मचारियों को एचआरए भत्ते को बढ़ाने का निर्णय लिया। तो यार यहाँ पे क्या बात की जा रही है, आपको इस चीज पे काम करना है। यहाँ पर हमको बोला गया है कि जो एक कंपनी है ना एक्स, उन्हें एनसीआर क्षेत्र में कंपनी के स्थानांतरण के कारण जो अपने कर्मचारी है ना उनके एचआरए भत्ते को बढ़ाने का निर्णय लिया है, ठीक है। अब बोला गया है कि इसके अनुमान, इन्फ्रेंस मैं आपको बता चुकी हूँ पहले ही, मतलब कि फ्यूचर के अंदर ली जाने वाली पॉसिबिलिटी। पहला, एचआरए भत्ते प्रत्यक्ष कर्मचारी के रहने वाले क्षेत्र पर निर्भर करेंगे। एब्सोल्युटली यार, एचआरए भत्ता बढ़ेगा तो उनकी जो लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड होता है हमारे जीने का, वो तो बढ़ेगा ही, सही है। दूसरा, एक्स के कर्मचारी कंपनी के भैया हड़ताल क्यों करेंगे, इतना नेगेटिव थोड़ी ना जाएंगे। तीसरा, एक्स की लाभ राशि बढ़ गई है इसलिए अपने, यार ये एक तरीके से थर्ड वाला हो गया ना, ये इन्फ्रेंस नहीं है, ये एक स्टेट दे रहा है कि जो पैसा बढ़ाया है इसके पीछे का रीजन क्या है, ये रीजन दे रहा है, हमको रीजन नहीं चाहिए, पैसे बढ़ाने के बाद क्या होगा वो चाहिए, जो केवल फर्स्ट वाला बता रहा है, इसलिए आंसर ओनली फर्स्ट। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 एक बहुत ही शानदार पजल है, पहले आप लोग ट्राई करो अपनी तरफ से, है ना, फिर मैं तो करवाऊंगी करवाऊंगी, तो पॉज करो वीडियो को और फिर सॉल्व करो। चलो स्टार्ट करेंगे, ठीक है। या मैं सोच रही हूँ इसको आज आपको होमवर्क के लिए दे दिया जाए, क्योंकि लास्ट मैंने ऑलरेडी एक पजल आपको करवाई है, क्या कहते हो, है ना। इसको होमवर्क के लिए लो, मैं आज लॉजिकल के क्वेश्चन करवाती हूँ, ये आप होमवर्क में करो, नेक्स्ट वाली क्लास में मैं इसको समझाऊंगी, ठीक है। इसको क्वेश्चन नंबर 25 रखेंगे, ये आपका 26, 27, इसके अलावा या रुक जाओ अभी इसको नंबर नहीं देते हैं, नंबरिंग नहीं देते हैं, बस आप यहाँ पर ना इनको आप सॉल्व कर लो, ठीक है। आप इसको अभी सॉल्व कर लो, ठीक है, और इसको फिर मैं नेक्स्ट वाली क्लास में बताऊंगी क्योंकि काफ़ी बड़ा है, तो इस चक्कर में ये मैं पूरे टाइम में इस, इसी पजल को बताऊंगी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 ये सॉल्व करेंगे, जल्दी से वीडियो को पॉज करो और बनाओ। आज खूब सारे लॉजिकल के क्वेश्चन लेकर आई हूँ, सब कंप्लीट करवा देते हैं, नेक्स्ट वाली क्लास में उस वाली पजल को देख लेंगे। चलिए बात करेंगे, बैंकिंग क्षेत्र मुश्किल समय का सामना कर रहा है, लेकिन इस क्षेत्र को केवल अल्पकालिक समस्या का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि गैर निष्पादित संपत्तियों में वृद्धि उद्योग के लिए एक बड़ी चुनौती साबित कर रही है। नियामक कुछ कठोर उपाय करना चाहते हैं और सरकार इतने सारे सुधारों नीतियों के साथ बाहर आ रही है। ठीक है भाई, तो यहाँ पे जो बैंकिंग क्षेत्र है ना, बैंकिंग सेक्टर है, उसके बारे में बात हो रही है कि बहुत टफ टाइम से निकल रहा है ये, क्योंकि एनपीए में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रखी है और सरकार भी इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा काम कर रही है और बहुत सारे सुधार और नीतियों के संग में बाहर आ रही है। अब बात करते हैं दिए गए कथन से निम्नलिखित पूर्व निर्धारित मतलब अजम्पशन बताना है, इस स्टेटमेंट के पहले क्या होने की संभावना है। एनपीए वर्तमान की तुलना में मैंने बोला है भाई अजम्पशन इन्फ्रेंस में तुलना नहीं करते हैं, ठीक है। दूसरा, दूसरे में बोला है सरकार द्वारा उठाए गए कदम बैंकिंग क्षेत्र में सुधार के लिए पर्याप्त नहीं है, भाई इरिलेवेंट है, इस स्टेटमेंट के पहले ये थोड़े ना सोचा गया होगा, है ना। तीसरा, विनिर्माण क्षेत्र पिछले पांच वर्षों से बैंकिंग क्षेत्र की तुलना में काफी, भैया मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर कहाँ से आया, हम बात तो बैंकिंग सेक्टर की कर रहे हैं, आप कंपैरिजन क्यों कर रहे हो किसी और से, हमने बात ही नहीं करी है। उपयुक्त प्रणाली के कार्यान्वयन के बाद बैंकिंग क्षेत्र के लिए चीजें बदलने की संभावना है। एब्सोल्युटली भाई, ये हम स्टेटमेंट इससे पहले बोल सकते हैं कि बैंकिंग सेक्टर में चेंजेस की नीड है, उसके बाद में ये स्टेटमेंट आया है कि सरकार इतने सारे सुधार और नीतियों नीतियां ला रही है, तो फोर्थ थोड़ा सही लग रहा है। एनपीए में वृद्धि बैंकिंग उद्योग के कठिन समय के लिए जिम्मेदार एकमात्र कारक है, ओनली वर्ड का यूज मैंने बोला है, अजम्पशन वगैरह में नहीं होता। या देखो ये वाला ये वाला तो यूं ही गलत हो गया, पहला, तीसरा और पांचवा, just because of only and, uh, comparison, है ना। और ये हमने इसलिए कर दिया क्योंकि इन्होंने तो अपनी अ-, अलग ही बात कर ली, तो आंसर बचेगा केवल फोर। इसमें आप थोड़ा सा, अम, एलिमिनेटिंग मेथड यूज कर सकते हो। चलिए क्वेश्चन नंबर 26 की बात करें। <clears throat> भारतीय कृषि के लिए पानी एक महत्वपूर्ण जल स्रोत होने के अलावा मानसून पूरे एशिया में प्रदूषण को दूर करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। हालांकि हाल ही में प्रदूषण में हुई वृद्धि, विशेष रूप से कोयला जलने से मानसून की क्षमता को संभावित रूप से कमजोर कर सकती है। मतलब यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि जो इंडियन एग्रीकल्चर है उसके लिए जो वाटर होता है वो बहुत ही ज़्यादा एक एसेंशियल सोर्स होता है, ठीक है। मतलब महत्वपूर्ण जल स्रोत होने के अलावा मानसून पूरे एशिया में जो प्रदूषण है ना उसको दूर करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, इस सब की बात की जा रही है। अब इसका क्या निष्कर्ष निकल सकता है, क्या डिडक्ट कर सकते हैं, ये बोला गया है। पहला, भारत में पिछले कुछ दिनों में महीन कणों की असामान्य रूप से उच्च सांद्रता स्पष्ट रूप से दर्शाती है कि वायु प्रदूषण एक बड़ी बड़ी समस्या के रूप में उभर रहा है। सही है भाई, यही तो बात हमने करी है यहाँ पर, है कि नहीं। हमने अगर हम बात करें कि हाल ही में प्रदूषण में हुई वृद्धि कोयला जलने से, इससे बहुत कमजोर कर रही है हमारी क्षमता को, तो इसका मतलब भारत में पिछले कुछ दिनों में महीन कणों की यही बात यहाँ पे बोली गई है। तो हम ये स्टेटमेंट के बाद कंक्लूजन निकाल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो कोयले के जलने से बहुत ज़्यादा, क्योंकि जब, अ, बर्निंग द कोल ना जो कंसंट्रेशन, अ, कन-, अ, कंसंट्रेशन होता है ना पार्टिकल्स का, वो डेफिनेटली इंक्रीज होगा और उसके बढ़ने से एयर पॉल्यूशन बढ़ेगा। तो इन्होंने ना यही बात यहाँ पे करी है, ठीक है। तो ये सही है, अब आपको चेक करने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है जब आपको पहले ही इतना बढ़िया मिल गया है, बट अब अपनी तसल्ली के लिए एक बार कंफर्मेशन कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 27 की बात करेंगे। द नीति आयोग, नीति आयोग ने चेतावनी देते हुए एक अध्ययन के नतीजे जारी किए हैं कि भारत अब तक के इतिहास में सबसे बुरे जल संकट का सामना कर रहा है और यदि कदम नहीं उठाए गए तो पीने योग्य पानी की मांग 2030 तक आपूर्ति से अधिक हो जाएगी। ठीक है, मतलब 2030 तक पानी जो है उसकी बहुत कमी आ जाएगी। तो आपको बताना है कौन वीक कर रहा है, तो इसके जो अपोजिट होगा ना वो आंसर होगा। पहला, वर्तमान में 600 मिलियन भारतीयों को पानी की अत्यंत कमी का सामना करना पड़ता है, तो यार ये तो पॉजिटिव हो गया है ना, अगर ये इसी को फेवर कर रहा है तो ये गलत है। लोगों को पानी की कमी का सामना करना पड़ सकता है, भाई ये भी फेवर हो गया, ये भी गलत है। देश का लगभग 70% पानी दूषित है, अरे भाई ये भी एक तरीके से फेवर ही कर रहा है, ये भी गलत है। समग्र जल प्रबंधन पर सूचकांक में सभी राज्यों की रैंक भूजल के विभिन्न पहलुओं आ, इनको कवर करते हुए 28 विभिन्न संकेतों के साथ 9 व्यापक देशों को शामिल करती है। भाई जो ये डी वाला है ना, ये अपने अलग ही लाइन में जा रहा है, जिसको ना तो हम स्ट्रॉन्ग बोलेंगे ना ही वीक बोलेंगे। पांचवा, भारत में पानी की वर्तमान उपलब्धता की स्थिति उस जल संकट से बेहतर है जिसका 1960 में भारत ने सामना किया। ये कर रहा है वीक, क्योंकि हम ये कह रहे हैं भैया पानी की हालत बहुत खराब है, और आप कह रहे हो अरे 1960 से तो ज़्यादा नहीं है, है ना। तो आप ये बोल रहे हो कि 1960 से नहीं है, और हमने यहाँ पे बोला वर्स्ट कंडीशन। भाई सबसे बुरे वर्ड का यूज हुआ है कि अभी तक की सबसे खराब कंडीशन है ये, ये बोला गया है इतिहास में सबसे बुरे, तो इतिहास मतलब 1960 भी उसके अंदर आ गया, और आप बोल रहे हो कि 1960 में ज्यादा थी, तो आप क्या कर रहे हो, वीक कर रहे हो। इस वजह से 5 वाला क्या हो गया, गलत हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर 28, ये एक क्लास रखेंगे, उसके बाद में हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे वो वाली पजल। अगर हम अपने उत्पाद की कीमत में थोड़ी सी वृद्धि करते हैं तो हम अपनी एकमात्र प्रतिस्पर्धी कंपनी वी से ग्राहकों की को संख्या को बढ़ाने के लिए अपने उत्पाद की गुणवत्ता में सुधार कर सकते हैं। कंपनी यू के मालिक ने ये बोला है कि अगर हम अपनी प्राइस में इंक्रीज कर दें तो हमारे प्रोडक्ट जो हैं वो वी के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा अच्छे क्वालिटी के हो सकते हैं। तो इससे पहले अजम्पशन क्या आया होगा, पहला, कीमत में वृद्धि के बिना कंपनी यू द्वारा पेश किए जाने वाले उत्पाद की गुणवत्ता में वृद्धि नहीं हो सकती। ऐसा कहाँ लिखा है कि अगर हम कीमत नहीं, मतलब इनके दिमाग में ऐसा थोड़ा ना आया होगा कि अगर हम पैसा नहीं बढ़ाएंगे तो हम गुणवत्ता में नहीं कर सकते। दूसरा, उत्पाद की कंपनी वी द्वारा पेश की जाने वाली गुणवत्ता की तुलना में, भैया कंपैरिजन की तो बोला ही नहीं है, ये थोड़े ना बोला है कि वी से ज़्यादा, वी की जो क्वालिटी है वो हमसे ज़्यादा है। आगे बात करते हैं यहाँ पर थर्ड, गुणवत्ता में सुधार करना ग्राहकों की अधिक संख्या को आकर्षित करना, एकमात्र, भैया जो ये एकमात्र जैसा वर्ड होता है ना, ये तो आता ही नहीं है अजम्पशन और इन्फ्रेंस में। चौथा, प्रतिस्पर्धी कंपनी वी द्वारा पेश की जाने वाली कीमत पहले ही कंपनी यू द्वारा पेश की जाने वाली कीमत से अधिक है। अब यार ये कब बात हुई कि उसकी ज़्यादा है, है ना, ये दिमाग में नहीं आया होगा पहले। पांचवा, थोड़ी सी उच्च कीमत के लिए बेहतर गुणवत्ता निश्चित रूप से बाजार में उत्पाद की मांग में वृद्धि करेगी। यस, ये दिमाग में आया होगा जिसके बाद में ये स्टेटमेंट बोला गया है, ठीक है, हमारे दिमाग में ये रहा होगा जिसके बाद में ये स्टेटमेंट बोला है, तो फाइव वाला सही है। चलिए तो आज के लिए 28 पर रुकेंगे। अब इस पजल को नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं। तो अगर आपको, आपको सारे लिंक मैंने टेलीग्राम वगैरह के सब डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। वीडियो को लाइक करा करो यार, ऐसा नहीं कि बस, अ, देख कर छोड़ देते हो यार, ये क्या बात होती है। एटलीस्ट लाइक करो जिससे मुझे पता लगे आपको सेशन पसंद आ रहा है, और चैनल को सब्सक्राइब करके जाओ जिससे कि सारे नेक्स्ट अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। चलिए, so thank you so much to all of you, have a good day, take care. मुलाकात करते हैं अगले डे नंबर 4 में। Thank you.